ने एक मुष्ट TMC को वोट किया है यह आंक्रे सीधे सीधे इंडिकेट करते हैं दूसरा ये कि BJP बार बार जो उनको मुस्लिम तुस्टेकरन की राजनीती का अरोप लगा कर उन्हें खरिश करने की बात कर रही थी मम्तब अनरजी ने चंडी पार्ट के जरिए उस दाग को भ चंडी पार्ट देखिए जिस तरह से उन्होंने ये अपना हिंदुत्यू का अवतार दिखाया नंदी ग्राम में गई चंडी पार्ट की शुरुवात उन्होंने की लेकिन उनकी नजर बाकियों पर भी थी तो वो कलमा भी पढ़ी वो चंडी पार्ट भी पढ़ती रही शा संकेत साफ हैं अगर 186 ये फासला बहुत बढ़ा ही साही बात है कि बीजेपी ने लेफ्ट कॉंग्रिस को जो पिछली बार के चुनाओं मिला था उसको पूरी तरह से सफाया कर दिया और टीमसी से भी कुछ लिया है तब जाकर वो 100 के आस पास पहुंच रहे हैं लेकिन टी किलो फ्रंट बना लेफ्टीमसी और कॉंग्रेस के साथ तीसरी तरफ जो भी अलग-अलग पार्टियां ये कोशिश करती रही रीजिनल स्टर पर कि वो किसी तरह से मुस्लिम वोट को बाटे वो नहीं हुआ एक मुश्ट ये हम लोगों ने देखा था फुरफूरा शरीफ क गड़ में जाकर वहां पर भी मुझे अबास सिद्धीकी का नाम लेने वाले लोग बड़े कम मिलें साफ कहते थे भाईजान ठीक है लेकिन भाईजान फुरफूरा शरीफ का ख्याल रखे यानि मस्जिद का हम वोट देंगे ममता दीदी को यानि मुस्लिम वोटर नहीं से जुड़े हुए लोग थे वो चंडी पार्ट और इन सब पर उनका भी भरोसा हुआ कि देखे ममता दीबी ऐसी है कहीं उनको बदनाम तो नहीं कर रही है बीजेपी बीजेपी ने एक एच तो लिया है सो सीटों के आस पास पहुंचते तो लेकिन ममता बाने जी बहुत आ लेकिन सौ से नीचे रह जाना और वह दक जब आप लोगों ने प्रशान किशोर का जो उनका रोप है कि आप लोगों की नजर तो वहीं पर हो गया प्रशान किशोर की भी कि सौ के पार होते हैं या नहीं सबसे पहले रुजहान सामने आ रहे हैं और एक यूनिन इंपरिक्री के शुरुवात तक चुमंगाल से ही करते हैं तीन से और अभी जो रुजहान में सौ दिखाया जा रहा है हमें यकीन है कि सरकार हमारी बनेगी शाम तक इंतजार करना चाहिए लेकिन तीन से सौ तक का यह जो आखना बड़ा है बहुत बड़ी जीट है और इसकी वजह मैंने बता दिये विचारधारा नित्रत मजबूत नरेन मोदी जी का और हमारा संगितन जो टारिक कर रहा था और टीम्सी के लिए जो आप कह रही है तो पिछली बात 211 सीटे टीम्सी जीती थी और इस बार जो रुजहान है 117 सीटों में कमी ही आई है इसको जीत माने या हार माने यह भी अभी शाम तक बता चल जाएगा दूसरी बात मत भूलिए कि एक तरफ सकरात्मक चुनाव श्री नरेन मोदी जी के नित्रित में हमने लड़ा लेकिन दूसरी तरफ हमने क्या देखा समविदानिक संस्ताओं को तारतार होते हमने देखा जैसे कि एलेक्शन कमिशन ओफ इंडिया पे उंगली उठाना तांग तूट जई मेरी कह रही थी मेरे पे हमला हुआ एलेक्शन कमिशन ओफ इंडिया ने का कोई ऐसा हमला नहीं हुआ था अर्थ सैनिक बल्स जो हमारे लिए इफाज़त का काम करते हैं उनका घेराओ करने की अपील दो घंटे तक एक पोलिंग हूट पे बैट जाना यह अपने हमारी गडवंदन की बड़ी यह खुद में दिखाता है कि किस तरह से सुचाव जी इससे पहले कि हम आगे जाए एक सवाल आपसे एक सेकंड एक सेकंड देखिए एक सेकंड पर थोड़ा ठेहरी है सर पक्षिप मंगाल पर ठेहरी है देखिए साम दाम दंड भेद आपने भ किया लेकिन अगर आपके चाड़कर आपके साम दाम दंड भेद को ममता बैन जी परास करती है तो आप